राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है तमाचा। कार के हॉर्न की आवाज सुनते ही रसोई में काम कर रही मोहिनी जी पल्लू में हाथ पोंछते हुए आंगन से भागकर दरवाजे पर आई। माँ को देखते ही निशा गले से लिपट गई। दोनों तरफ से आंसुओं का सैलाब उमड़ पड़ा। दीदी बस भी करो यार, कितना रोती हो, मुझे तो ये समझ नहीं आता कि आपकी आंखों में इतनी जल्दी आंसू कैसे आ जाते हैं। भाई हंसता हुआ बोला, अपनी बकवास बंद कर और बैग लेकर आंगन में आ। बेटा तू अकेली आई, दामाद जी क्यों नहीं आए? माँ फुर्सत नहीं थी इसलिए। आंगन में आई तो पापा को देखते ही कलेजा फट गया। गले से लिपटकर खूब रोई, मानो वर्षों बाद मिल रही हो। चुप हो जा बेटा, तबीयत खराब हो जाएगी, चल हाथ मुंह धो ले, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लेकर आती हूँ। ठीक है माँ, बोले निशा हाथ मुंह धोने चली गई। कुछ देर बाद जब माँ खाना लेकर आई तो देखा निशा कमरे में गुमसुम सी बैठी कुछ सोच रही थी। चेहरे पर भी काफी उदासी दिख रही थी। माँ कुछ क्षण बाहर खड़ी देखती रही, फिर कमरे में जाकर कंधे पर हाथ रख के बोली, बेटा क्या बात है, बहुत उदास दिख रही है, कोई तकलीफ है क्या? नहीं माँ, कोई तकलीफ नहीं है। बात टालने की कोशिश की। ठीक है चलो खा लो, मैं तुम्हारे लिए गर्मा गर्म आलू के पराठे लाई हूँ। निशा के खाने के बाद माँ अपने पास बिठाकर ससुराल वालों के हाल चाल पूछने लगी। निशा मुस्कुराते हुए जवाब तो दे रही थी, लेकिन चेहरे पर उदासी साफ झलक रही थी। रात को सोते समय माँ ने बेटी का सिर गोद में रखा और बालों में उंगली फिराते हुए कहा, निशा एक बात पूछूं? हाँ माँ पूछो ना। बेटा तुम्हारे ससुराल में कोई दिक्कत तो नहीं है? कहीं तुम सबसे रूठ कर तो नहीं आई हो ना? नहीं माँ, आपको ऐसा क्यों लग रहा है? क्योंकि तुम एक महीने में तीसरी बार आई हो और इस बार दामाद जी भी साथ नहीं आए। फिर तेरे चेहरे की उदासी देख मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम्हें कोई तकलीफ है ससुराल में, कोई कमी है क्या बेटा? नहीं माँ। अरे बेटा माँ से क्या छुपाना, बताओ तो कमी क्या है तुम्हें? नहीं माँ, कोई कमी नहीं है। देखो बेटा, एक अनजान परिवार में स्वयं को ढालना आसान नहीं होता। सच कहूँ तो ससुराल में एक बेटी को अपने लिए जगह बनाना भी किसी जंग जीतने के समान जैसा ही है। तुम अगर ससुराल की जिम्मेदारियों से परेशान हो रही हो या फिर भाग रही हो तो फिर गलत कर रही हो बेटा। जिम्मेदारियों से जितना भागोगी उतना दुख होगी, इसीलिए उसका सामना करो। हाँ माँ समझ गई। माँ बेटी को गले से लगा के सो गई। कुछ देर बाद जब आंखें खुली तो देखा निशा की आंखों में से आंसू निकल रहे थे। बेटा तू रो रही हो? नहीं माँ, नहीं रो रही हूँ। माँ को थोड़ा शक हुआ, तुम झूठ बोल रही हो, क्योंकि मैंने तुम्हारे और दामाद जी की बातें सुन ली।
सुनते ही एकदम से चौंक गई। माँ, क्या आपने सच में सुन ली? हाँ बेटा, मैंने सारी बातें सुन ली। माँ ने अंधेरे में तीर चलाई। निशा माँ की गोद में सिर रखकर फूट फूट कर रोने लगी। माँ, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई, मैंने गलत जीवन साथी चुन लिया। अब मुझे उस घर में रहने का बिल्कुल मन नहीं होता। क्या हुआ, ऐसे क्यों बोल रही है? साफ साफ बताओ तो सही, क्या बात है? माँ, शादी के कुछ ही दिनों बाद मेरे ससुराल वाले मुझ पर दबाव डाल रहे हैं कि जाओ अपने मायके से अपना हिस्सा लेकर आओ। मना करती हूँ तो बहुत झगड़ते हैं, बार बार यही कहते हैं कि मायके में तेरा हिस्सा आधा होगा, जाओ जाकर ले आओ। क्योंकि मेरी सौतेली माँ है, पापा भी इतने बीमार हैं, उनकी जिंदगी का तो कोई ठिकाना नहीं, फिर तो सारी प्रॉपर्टी तुम्हारे सौतेले भाई की हो जाएगी, तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। मुझे हर वक्त परेशान करते रहते हैं। यही बातें करने के लिए मैं पिछले दो बार आई थी, पर बताने की हिम्मत नहीं कर पाई। इस बार फिर मुझसे झगड़ा करके जबरदस्ती भेजा है। सास हमेशा कहती है, ये घर तो मेरा है और तुम्हारे ससुर जी का है, तुम्हारे पति का कोई घर नहीं। मान लो कल को हम दोनों अलग रहे, तब तुम दोनों कहाँ रहोगे? मेरे पास तो एक ही घर है जिसमें हम दोनों रहते हैं। तुम जब मायके से भी नहीं लोगी तब तो तुम दोनों बेघर हो जाओगे। माँ, तुम चिंता मत करो, मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैं अच्छी तरह से जानती हूँ, घर खर्च, पापा का इलाज और भाई की पढ़ाई उसी घर के किराए के पैसे से हो रहा है। माँ, मैं उन सबको झेल लूंगी, आप कोई प्रॉपर्टी मत देना, बहुत लालची लोग हैं। सुनकर माँ के पैरों तले जमीन खिसक गई, आंखों में आंसू बह निकले। बच्ची महीनों से इतना कुछ सह रही है, मैं कैसे समझ नहीं पाई उसके मन की बात, उसके दुख, कैसे सोच लिया कि बेटी ससुराल की जिम्मेदारी से भाग रही है। निशा की शादी छह महीना पहले ही अपने क्लासमेट अरुण के साथ हुई थी। जब अरुण के माता पिता रिश्ता लेकर आए तब माँ ने कितनी बार समझाया, बेटा पहले पढ़ाई पूरी कर लो, अपने पैरों पर खड़ी हो जाओ, फिर शादी करना। वैसे भी तेरे पापा बिस्तर पर है, अकेले कितना देख पाऊंगी, कहीं कुछ ऐसा ना हो जाए कि तुम्हें बाद में पछताना पड़े। माँ, ऐसा कुछ नहीं होगा, अरुण बहुत अच्छा लड़का है और पढ़ाई क्या है, शादी के बाद भी पूरी कर लूंगी। माँ, अगर अभी शादी नहीं हुई तो उसके मम्मी पापा कहीं और शादी करा देंगे, वे जिद कर रहे हैं, अरुण पर बहुत दबाव बना रहे हैं। अरुण ने भी वादा किया है।
इसकी पढ़ाई पूरी करवाएंगे और उसे अपने पैरों पर खड़े होने देंगे। तब जाकर मोहिनी जी भी तैयार हो गई। आखिर इतना अच्छा लड़का कहाँ मिलेगा, कौन ढूंढेगा। बिना दहेज की शादी हुई, इसीलिए मोहिनी जी ने अपने गहने तुड़वाकर बेटी के गहने और दामाद के लिए चैन, अंगूठी और ब्रासलेट भी बनवाई, खूब सारा सामान भी दिया। लेकिन आज सच्चाई जान मन बहुत खीन हो गया और तुम दोनों की पढ़ाई, नौकरी, वो सब झूठ था। शादी करने के लिए आप कहते हैं कि मायके में इतनी प्रॉपर्टी है, लेकर आओ, हम दोनों मिलकर बिजनेस शुरू करते हैं। मैं नहीं जानती इतनी बड़ी भूल कैसे मुझसे हो गई, मुझे माफ कर दो माँ। भूल तो तुमसे हो गई, लेकिन तुम्हें परेशान करके तुमसे भी बड़ी भूल उसने कर दी है। तू चिंता मत कर, तेरी माँ सब ठीक कर देगी। मैं तुझे बेघर नहीं होने दूंगी मेरी बच्ची। माँ पापा को कुछ मत कहना, कहा ना तू चिंता मत कर, सब मुझ पर छोड़ दे। अच्छा एक बात बताओ, उसने तुम पर हाथ भी उठाया? निशा माँ के सीने से लगकर जोर से रोने लगी। माँ अपनी बाहों में भरकर बेटी को सुला लिया। रात भर नींद नहीं आई। अपनी पिछली यादें चलचित्र की भांति दिमाग में घूमने लगी। क्या सच में माँ की परछाई बच्चे को लग जाती है? उसका भी पहला रिश्ता कुछ यूं ही दहेज की बलि चढ़ गई थी। उसकी भी शादी एक ऐसे ही लालची परिवार में हो गई थी, जहां पांच तोले सोना नहीं देने पर बच्चे को उसे छीनकर उसे भगाने की योजना बना रहे थे। संयोग से मोहिनी जी ने सुन लिया और रातों रात अपने दो महीने के बेटे को लेकर मायके भागकर आ गई। फिर पलटकर ससुराल नहीं गई। कुछ सालों बाद एक रिश्तेदार की शादी में निशा के पापा से मुलाकात हुई, जहां निशा के पापा विधुर थे और दोनों परिवार वालों ने आपस में बात कर दोनों की शादी करा दी और शादी के साथ ही परिवार भी पूरा हो गया। अब दोनों पति पत्नी बच्चे के साथ अच्छे से जीवन बिताने लगे, लेकिन भगवान को कुछ और ही मंजूर था। अभी दो साल पहले पति लकवाग्रस्त हो गए और बिस्तर पर आ गए। तब से मोहिनी पति को देखने के साथ ही घर और बाहर अकेले ही सब कुछ संभालती है। यही सब बातें सोचते सोचते पता नहीं कब आंख लग गई। सुबह जब आंख खुली तो सबको सोते छोड़कर चाय नाश्ता बनाया और सीधा बेटी के ससुराल चली। इतनी सुबह सुबह मोहिनी जी को देखकर समधी समधन और दामाद पहले तो चौंके, फिर थोड़ी राहत की सांस ली। सोचने लगे शायद इस बार की चाल कामयाब रही। आइए समधन जी, इतनी सुबह सुबह अचानक कोई काम था क्या? हाँ, काम तो रहेगा ही। जब शादीशुदा बेटी ससुराल के बजाय मायके में जाकर बैठे तो एक माँ परेशान तो होगी ही। मैं चाय बनाकर लाती हूँ। चाय नाश्ता रहने दीजिए समधन जी, पहले काम की बात कर लेते हैं। क्या बात है समधन जी, मैं कुछ समझी नहीं। देखिए समधन जी, मैं बातों को घुमा फिरा कर नहीं, खरी खरी बातें करने में विश्वास करती हूँ। आपकी जो मांगे हैं मैं पूरी करने को तैयार हूँ। फिर मैं तो कहती हूँ मेरी बेटी को परेशान करने के बजाय आप मुझे पहले ही बता देती तो बढ़िया रहता। नहीं, जैसा आप सोच रहे हैं वैसा कुछ नहीं है, और फिर इतनी जल्दी भी नहीं है। आप आराम से, नहीं नहीं, अब और ज्यादा आराम से नहीं। मेरी बेटी ने बहुत दुख सह लिया, अब और नहीं। मैं शहर में बने मकान के दो कमरे नहीं बल्कि एक पूरा फ्लोर देने को तैयार हूँ। आप बोलिए कौन सा फ्लोर चाहिए, ऊपर वाला या नीचे वाला? सबने एक दूसरे की तरफ खुशी और आश्चर्य की नजरों से देखा। ये हम कैसे कह सकते हैं, आपको जो ठीक लगे हमारे लिए भी ठीक है। नहीं नहीं, ये तो आप ही बताएंगे ताकि बाद में कहीं कोई और समस्या ना हो। ठीक है, मुझे ऊपर वाला फ्लोर ही दे दीजिए, चालाकी दिखाते हुए कहा, ताकि उसके ऊपर और फ्लोर बना सके। ठीक है, जितनी जल्दी हो सकेगा मैं अपनी बेटी को उसका हिस्सा दे दूंगी। घर आकर मोहिनी ने आराम से पति को सब समझाया। पहले तो चौंके, लेकिन बेटी के भविष्य की बात सोच वह तुरंत तैयार हो गए। उन्होंने बिना देर किए पेपर तैयार करवाए और बेटी को ससुराल वालों के सामने थमा दिया। निशा ने तुरंत पेपर लेकर अरुण की ओर बढ़ाया। अरे बेटा, तुम अपने पास ही रखो ना, सास ने कहा। नहीं नहीं, ये इनके काम का पेपर है। अरुण जैसे ही खोलकर देखा तो हाथ में तलाक का पेपर देखकर भौचक्का रह गया। ये क्या है निशा? क्यों तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा? लेकिन तुम मुझे तलाक, नहीं नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकती। लेकिन मैंने तो कर दिया है, अब तुम्हारी बारी है साइन करने की। देखो निशा, तुम ऐसा नहीं कर सकती। तुम जानती हो ना मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ। चलो छोड़ो ये सब, मुझे कोई प्रॉपर्टी नहीं चाहिए, मुझे तो सिर्फ तुम चाहिए। जो कुछ हुआ बस वह एक भूल थी, तो उसे तुम भूल जाओ और चलो घर चलते हैं। माँ आप ही समझाइए ना। मोहिनी जी ने एक झनटेदार तमाचा गाल पे जड़ा। मेरी बेटी तुझे कठपुतली दिखाई देती है जिसे तुम सब अपनी इशारों पर नचाते रहोगे। तुम्हारी पत्नी है, उससे प्यार करते हो, फिर भी इस तरह का बर्ताव किया और तुम्हें क्या लगा इसके पिता बीमार है, माँ अकेली है, तो तुम जो कहोगे वो चुपचाप तुम्हारी सब बात मानती रहेगी। अगर ये सब पहले ही बता दी होती तो इतना दुख झेलने की नौबत ही नहीं आने देती। अपनी बेटी का विवाह तुम्हारे साथ कर मैंने एक भूल तो कर ली, लेकिन तुम इतने लालची हो, मेरी बेटी को टॉर्चर करते हो। ये जानते हुए भी मैं तुम्हारे घर दोबारा भेजने की भूल नहीं कर सकती, क्योंकि भूल एक बार ही होती है, बार बार नहीं। तुम्हारी माँ हमेशा कहती थी मेरी बेटी बेघर हो जाएगी, तो सुनो, मैंने घर के साथ साथ आधी संपत्ति बेटी के नाम कर दी है, तो अब वो बेघर नहीं, उसके पास भी घर है, जमीन जायदाद है, तो तुम्हारे नर्क जैसे घर में उसे जाने की जरूरत नहीं। अरुण के साथ सभी हक्के बक्के देखते रह गए। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और इस कहानी पे आप लोगों की क्या राय है हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।